bhilai निगम क्षेत्र अंतर्गत उच्च गुणवत्ता की जेनरिक दवाइयां सस्ती दरों पर उपलब्ध हो रही है। यह सब कुछ संभव हो सका है श्री धनवंतरी जेनरिक मेडिकल स्टोर योजना के क्रियान्वयन से।
bhilai निगम क्षेत्र में छह धनवंतरी मेडिकल स्टोर संचालित हो रहा है। मेडिकल स्टोर में 55 परसेंट की छूट तथा छियासठ परसेंट की छूट के साथ दवाइयां उपलब्ध हैं। दो प्रकार से अधिक की दवाइयां तथा 27 प्रकार के सर्जिकल आइटम मेडिकल स्टोर में उपलब्ध हैं। मेडिकल स्टोर में ब्रांडेड दवाइयों से कई गुना सस्ती दरों पर दवाइयां उपलब्ध हो रही हैं। असरकारक जेनरिक दवाइयों का उपयोग कर लोगों की विश्वसनीयता लगातार बढ़ती जा रही है। धनवंतरी मेडिकल स्टोर में दवाई लेने वाले लोग रेगुलर कस्टमर के रूप में शामिल हो चुके हैं। chattisgarh के मुखिया भूपेश बघेल की पहल से अक्टूबर 2021 में धनवंतरी मेडिकल स्टोर की शुरुआत हुई थी। मध्यम वर्गीय परिवार तथा गरीब वर्ग के परिवार के लिए धनवंतरी मेडिकल स्टोर वरदान से कम नहीं है। लगभग ढाई लाख लोगों ने अब तक धनवंतरी मेडिकल स्टोर से दवाइयां खरीदकर पाँच करोड़ रुपए की बचत की है। अब तक लोगों ने चार करोड़ की दवाइयां खरीदारी मेडिकल स्टोर से की है।
देखिए धनवंतरी मेडिकल स्टोर्स bhilai निगम क्षेत्र में इसकी छः मेडिकल स्टोर संचालित हैं और 55 से छियासठ प्रतिशत की छूट के साथ जो है दवाइयाँ ब्रांडेड जेनरिक मेडिसिन जो है वो दवाइयाँ मिल रही हैं। सबसे अच्छी बात ये है कि जैसे कोई एक रुपये की दवाई है तो उसको पचपन पैसा जो है उनको छूट मिलता है और पैंतालीस पैसे की ही केवल उनको दवाई पड़ती है। इस हिसाब से जो देखा जाएगा तो कम से कम जो है इसमें दो लाख ग्राहक बन चुके हैं और जो ग्राहक हैं उनको पाँच करोड़ के लगभग जो है वो उनको बचत उनके पैसों की हुई है। तो ये निश्चित रूप से ये है कि जो दवाइयाँ हैं उनकी जो प्रतिशत के हिसाब से जो छूट है उनको काफ़ी फ़ायदा लोगों को पहुँचा है। दूसरा ये है कि इसमें जो जो दवाई लेने आते हैं वो अपने लिए भी लेते हैं, परिजनों के लिए भी लेते हैं और अपने जो मरीज़ हैं जो आते हैं उनके लिए भी लेते हैं। ये एक प्रकार से धनवंतरी मेडिकल के रेगुलर कस्टमर बन चुके हैं और वहीं पे ही ये दवाइयाँ खरीदते हैं। चूँकि हर प्रकार की दवाई वो है धनवंतरी मेडिकल स्टोर में उपलब्ध होती है तो वो मिल जाती है। तीसरा बड़ा फ़ायदा ये हो रहा है कि जो अस्पताल है उसके पास में ही धनवंतरी मेडिकल स्टोर संचालित है, जिसको देखते हुए लोगों को <clears throat> जो है मरीजों को राहत मिल रही है, दवाई तुरंत प्राप्त कर पा रहे हैं। तो ये बड़ा बेनिफिट है। सेक्टर नाइन अस्पताल और सुपेला अस्पताल के शासकीय अस्पताल में लगा हुआ बिल्कुल मेडिकल स्टोर्स है, जिन जिनमें हज़ारों लोगों को जो है लोगों को लाभ मिल रहा है।
वहीं कुछ लोगों में अभी भी यह भ्रांतियां देखी जा रही हैं कि जेनरिक दवाइयों में पावर कम होता है और इस वजह से इन जेनरिक दवाइयों का असर भी बहुत कम होता है। इस सवाल पर भी नगर पालिका निगम bhilai के जनसंपर्क अधिकारी पीसी शर्मा ने इस बात का खंडन करते हुए अब तक धनवंतरी मेडिकल स्टोर के नियमित ग्राहकों की संख्या बताई और ग्राहकों ने इस मेडिकल स्टोर से दवाइयां खरीदकर उपचार में लाभ पाया है।
देखिए, ये तो भ्रांतियां हैं। जेनरिक मेडिसिन जो है ब्रांडेड जेनरिक मेडिसिन है। दूसरा जो है इनके जो कंपोनेंट्स हैं वो उतने ही ज़्यादा असरकारक हैं जितने दूसरे दवाइयाँ होती हैं, क्योंकि जो अभी मरीज़ हैं वो इनका सेवन कर चुके हैं और सेवन करने के बाद उनको रिजल्ट का इफेक्ट पहुँचता है और उसके बाद पता चलता है कि हाँ हमको स्वास्थ्य लाभ मिला है कि नहीं मिल रहा है। तो निश्चित तौर पे जब स्वास्थ्य लाभ मिलता है तो जो वो मरीज़ है पुनः दवाई खरीदने के लिए फिर से उसी मेडिकल स्टोर की रुख करता है। तो ये सब भ्रांतियाँ हैं कि कोई जो ये बिल्कुल सामान्य मेडिसिन है या फिर बहुत ज़्यादा असरकारक दवाई नहीं है। ये बिल्कुल असरकारक दवाई है, ये ये भ्रांतियों को जो है वो तोड़ना पड़ेगा।
धनवंतरी मेडिकल स्टोर में दवाइयों के अलावा सामान्य आइटम जैसे Ringguard, balm, Iodex, Vicks vaporiser, Dettol, Itchguard, sanitary pad, गर्भ निरोधक के अलावा अन्य और भी आइटम उपलब्ध हैं। ग्रैंड ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.